हेलो फ्रेंड, स्वागत है एक बार फिर से आपका Vstar Education YouTube channel पे। और आज के इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं cytoskeleton के बारे में, जितना हमारा बच गया था इससे पिछले लेक्चर में, ठीक है। यानी कि ये cytoskeleton का पार्ट नंबर टू है। अगर आप डायरेक्ट इस लेक्चर पे जंप कर रहे हो तो प्लीज़ एक बार जो इससे पिछले वाला लेक्चर है वो ज़रूर जा कर के देखो, जहाँ पर cytoskeleton का मैंने आपको बेसिक बता रखा है, ठीक है ना। वो आपकी ऑलमोस्ट टू आवर की क्लास है और टू आवर्स की क्लास में मैंने केवल आपको बेसिक ही वहाँ पर बताया था। आज हम डिटेल में लेकर के चलेंगे। आज हम देखेंगे माइक्रोफिलामेंट्स क्या होता है, इंटरमीडिएट फिलामेंट्स क्या होते हैं, इनका फॉर्मेशन किस प्रकार से होता है, इनके फंक्शन किस प्रकार से होते हैं, किस प्रकार से इनमें मैकेनिज्म होती है, ठीक है ना। तो बहुत सारी चीज़ आज हम देखने वाले हैं। आज का लेक्चर आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इस लेक्चर को मिस मत करना। और हो सकता है कि इस लेक्चर को आपको दोबारा नहीं बल्कि तेवारा देखने की ज़रूरत पड़ जाए, ठीक है ना। जो इस क्लास से नए जुड़े हैं उनके लिए मैं बता दूं कि भाई साहब देखो, एक टेलीग्राम नाम की चीज़ होती है, एक ऐप है, जहां पर मैं आपको जितना भी पढ़ाता हूं मैं आपको सारा का सारा मटेरियल वहां पर प्रोवाइड कराता हूं, ठीक है ना। डिस्क्रिप्शन में आपको और चैनल का लिंक मिल जाएगा, जो टेलीग्राम है उस पर एक चैनल बना हुआ है Vstar Education करके, उस पर आपको लिंक मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। दूसरी बात, जो आपका एक व्हाट्सअप ग्रुप भी है जिसमें हम डिस्कस करते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के question answer for CSIR NET के लिए, ठीक है। तो आप उसके लिए भी जुड़ सकते हो, ठीक है। तो जैसे भी आपको सुटेबल लगे आप अपना जो है जुड़ सकते हो या फिर नहीं भी जुड़ सकते हैं। और अगर पसंद आए लेक्चर वगैरह पसंद आए, सीरीज वगैरह पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिया करो और चैनल को सब्सक्राइब तो करना मत भूलना, ठीक है ना। क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से हमें मिलता है हौसला, और जब आप सब्सक्रिप सब्सक्राइब करके जाते हो या फिर लाइक करके जाते हो तो काफ़ी अच्छा लगता है, ठीक है ना। इसलिए फिर हम वीडियो में जान ला देते हैं और काफ़ी अच्छा आपको मटेरियल प्रोवाइड कराने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो चलिए आइए, बहुत देर होगी मुझे बात करते करते, अब लेक्चर को करते हैं स्टार्ट, क्योंकि आप भी पक गए होंगे। तो देखो, cytoskeleton में हमने बेसिक क्या होता है, cytoskeleton क्या होता है, कहाँ पर पाया जाता है, क्यों पाया जाता है, बहुत सारी चीज़ें हमने देख ली थी। फिर इसके बाद हम इसके फंक्शन पे गए थे कि इसके क्या फंक्शन होते हैं, कि स्ट्रक्चरल सपोर्ट में आपको प्रोवाइड कराता है cytoskeleton, मोटिलिटी प्रोवाइड कराता है, सेल के अलग अलग रेगुलेशन करवाता है, ठीक है ना। वो रेगुलेशन भी हम देख चुके थे। cytoskeleton के क्लासिफिकेशन की जब हमने बात की थी तो हमने देखा था कि देखिए तीन प्रकार का आपका cytoskeleton होता है, जिसमें हमने microtubules, microfilaments, intermediate filaments, ये सारी चीज़ें देखी थी। हमने बात की थी कि आपके माइक्रोट्यूब्यूल में कौन सी प्रोटीन होती है, माइक्रोफिलामेंट में कौन सी प्रोटीन होती है, इंटरमीडिएट फिलामेंट में कौन सी आपकी प्रोटीन होती है। हमने बात करी थी कि इन तीनों के बीच डिफरेंस क्या होता है, ठीक है ना। ये टेबल इंपॉर्टेंट थी जो कि मैंने आपको इसमें लिखा हुआ एक एक बात समझाई थी, ठीक है ना। आई होप ये टेबल आपकी याद हो। इनके मेन फंक्शन मत भूलना भाई साहब, क्योंकि मेन फंक्शन ही इनमें से पूछे जाते हैं आपसे स्टेटमेंट के माध्यम से, ठीक है ना। तो मेन फंक्शन याद रखना। फिर हमने सेंट्रियोल को देखा था, मैंने बताया था कि सेंट्रियोल आपका कहाँ पर प्रेजेंट होता है, इसके अंदर अरेंजमेंट किस प्रकार की पाई जाती है, माइक्रोट्यूब्यूल्स की संख्या कितनी होती है, यहाँ पर आपका <clears throat> कितने एंगल का कोण बनता है, ठीक है ना। तो बहुत सारी चीज़ें हमने बात की थी, ठीक है ना। I hope आपकी समझ में ये आया होगा। इनमें कौन सी प्रोटीन आपके जो है इन माइक्रोट्यूब्यूल को जोड़ती है, एसी लिंकर के लिए कौन सी प्रोटीन होती है, हब के लिए कौन सी प्रोटीन होती है, स्पोक्स के लिए कौन सी प्रोटीन होती है, वो सारी बातें मैं आपको बता चुका था। ये जो सेंट्रियोल होते हैं ये कहाँ कहाँ पर काम आते हैं, जब आपका सेल डिवीजन होती है तो स्पिंडल फाइबर बनाने में काम आते हैं, ठीक है ना। मेटाफेज में आपका स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन हो जाता है। आपको मैंने बताया था जो क्रोमोसोम्स होते हैं वे जब देखो हर किसी की अपना जब जब सेल जब हम सेल डिवीजन पढ़ेंगे तब हम इसको और अच्छे से देखेंगे, ठीक है ना। तो मैंने आपको सारी की सारी चीज़ें बता दी थी। इसके बाद हम चले थे, मैंने आपको बताया था कि स्पिंडल फाइबर कहाँ पर बनता है, किस किस प्रकार से बनता है, ठीक है। उसके बाद हमने बात की थी सीलिया एंड फ्लैजेला की। एक्चुअली मेरा जो है वो बहुत ज़्यादा लेक तो बहुत अच्छा है, बट मैं माउस से यूज करता हूँ तो यहाँ पर लेक अच्छे से आ नहीं पाता, ठीक है ना। हमने बात की थी सीलिया की, हमने बात की थी फ्लैजेला की, ठीक है ना। फ्लैजेला वगैरह की हमने यहाँ पर बात की थी, तो इस बात को भी आप याद रख सकते हो। हमने देखा था यहाँ पर आपका कितना अरेंजमेंट पाया जाता है, किस हिसाब से आपका अरेंजमेंट पाया जाता है, तो वो सारी चीज़ें हमने देखी थी, ठीक है ना। यहाँ पर आपके डबलेट वगैरह पाए जाते हैं और नाइन प्लस टू का अरेंजमेंट पाया जाता है, वो सब बात भी हमने की थी। फिर वेसल बॉडी के लिए गए थे, वेसल बॉडी हमारी कैसे थी, नाइन प्लस टू अरेंजमेंट की थी, ठीक है ना। और चाहे सेंट्रियोल हो, चाहे आपका वेसल बॉडी हो, या फिर आपके सीलिया फ्लैजेला है, ये आपके माइक्रोट्यूब्यूल से बने हुए थे। ये किससे बने हुए थे? ये सारे के सारे माइक्रोट्यूब्यूल से बने हुए थे, मैंने ये बात आपको बताई थी, ठीक है ना। माइक्रोट्यूब्यूल यानी कि एमटी, इसके अंदर आपकी जो प्रोटीन होती है वो ट्यूबुलिन प्रोटीन होती है। कौन सी प्रोटीन होती है? ट्यूबुलिन प्रोटीन होती है, जो कि दो प्रकार से हम बांट सकते हैं, alpha tubulin and beta tubulin. अगर आपको याद हो तो जो आपका पॉजिटिव एंड होता है वो बीटा ट्यूबुलिन का होता है, जहाँ पर आपका जो है अदर जो है ट्यूबुलिन प्रोटीन आकर के जुड़ती है, जहाँ से आपका पॉलीमराइजेशन होता है। ये भी मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है ना। तो काफ़ी कुछ मैं आपको समझा चुका था कल के लेक्चर में, ठीक है ना। अगर आपने कुछ रिवीजन वगैरह रिकॉल वगैरह की होगी तो। अब यहाँ पर मैंने आपको याद दिलवाने की कोशिश की थी। देखो यहाँ पर आपको मेन प्रोटीन, जो आपकी मेन प्रोटीन है, major group of associate protein है, वो याद रखनी है, और मोटर प्रोटीन दोनों की दोनों याद रखनी है, ठीक है ना। Major major group of associate protein, यहाँ पर जो आपका माइक्रोट्यूब्यूल है, यहाँ पर आपको एम ए पी मिलेगी, जबकि जो इंटरमीडिएट फिलामेंट होते हैं उसमें मिलती है आपको प्लैंकिन, ठीक है ना, प्लैकिन। तो इस प्लैकिन को याद रखना है। जबकि एक्टिन में एक्टिन वाइंडिंग प्रोटीन आपको मिलती है। भाई साहब दो दो नंबर में ये ही यही आपके टेबल से दो नंबर में आपसे पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। कल के भरोसे मत छोड़ना क्योंकि कल के लिए बहुत कुछ पड़ा हुआ है, ठीक है ना, कल के लिए बहुत कुछ पड़ा हुआ है, तो कल के भरोसे मत छोड़ना, आज ही इसको याद करके चलना, ठीक है। फिर हमने समरी देखी थी कि आपका माइक्रोट्यूब्यूल के मेन फंक्शन कौन से होते हैं, माइ आपके इसके बाद हमने एक्टिन फिलामेंट के मेन फंक्शन कौन से होते हैं, इंटरमीडिएट के मेन फंक्शन कौन से होते हैं, वो सारी चीज़ हमने देख ली थी, ठीक है ना। <clears throat> फिर हम चले थे डिटेल में। डिटेल में सबसे पहले हमने स्टार्ट किया था एक्टिन फिलामेंट को। सबसे पहले हमने किसको स्टार्ट किया था, एक्टिन फिलामेंट को स्टार्ट किया था यहाँ पर, ठीक है ना। एक्टिन फिलामेंट में भी मैं आपको काफ़ी कुछ बता चुका था कि जो आपका एक्टिन फिलामेंट है, सेल के अंदर सबसे ज़्यादा अमाउंट में एक्टिन फिलामेंट ही पाया जाता है, ठीक है ना। ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर रहता है, cytoskeleton में सबसे थिन पार्ट यही बनाता है, ठीक है ना। तो आप इतनी बात को याद रखना। फिर हमने देखा था कि किस प्रकार से आपका एक्टिन फिलामेंट का फॉर्मेशन हो रहा है। आपको मैंने बताया था कि सबसे पहले आपकी ग्लोबुलर प्रोटीन यानी कि जी एक्टिन प्रोटीन आएगी, फिर यहाँ पर डाइमर बनेगा, डाइमर के बाद ट्राइमर बनेगा, ट्राइमर के बाद आपका वारवेंड से ये ये सब, ये एक बात याद रख लेना, मोस्टली मोस्टली क्या होता है कि मान लो आपका ये कोई सा भी आपका यहाँ पर ये एक्टिन फिलामेंट बनना है, ठीक है ना, एक्टिन फिलामेंट बनना है, तो याद रख लेना जिस एंड से जिस एंड से एक्टिन आपका ज्वाइंट होगा उसको बोलते हैं वारवैंड। जन, जनरली बात कर रहा हूँ ये, उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे वारवैंड बोलेंगे, जहाँ से आपका ये जुड़ रहा है, ठीक है ना, जहाँ से ये ऐड होगा, जहाँ से ये ऐड होगा, इसलिए इसको पॉजिटिव एंड के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है ना। जबकि जहाँ से ये आपका जो एक्टिन है ये यहाँ से डिसोसिएट हो रहा है, यानी कि यहाँ से हट रहा है, उसको बोलेंगे निगेटिव एंड। उसको क्या बोलेंगे, निगेटिव एंड उसको बोला जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ से ये जो आपका एक्टिन प्रोटीन है वो हट रहा है, ठीक है ना। ये जर्नल बात है, ये जर्नल कंडीशन में है। बट <clears throat> कभी-कभी ऐसा होता है कि कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा हो जाती है, एक्टिन प्रोटीन की जो कंसंट्रेशन है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है, तब पॉइंट एंड से भी आपका जो है एक्टिन प्रोटीन जुड़ना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है ना। तो आप इस बात को भी याद रख सकते हो। रिवर्सिबल प्रोसेस होता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर एडिशन भी होता है, यहाँ पर एडिशन भी होता है और यहाँ पर आपका जो है डिसोसिएशन भी होता है। तो इस बात को आपको याद रखना है एक्टिन प्रोटीन के बारे में। इतनी बात पता चली। फिर मैंने आपको बताया था कि जो एटीपी होती है, एटीपी मेन हेल्पफुल होती है आपका एक्टिन के, जो आपका एक्टिन फिलामेंट है उसके फॉर्मेशन में, ठीक है ना। किस प्रकार से, तो मैंने आपको इन स्टेटमेंट के माध्यम से कल ये बताने की कोशिश की थी।
फिर हमने देखा था कि आपका ट्रेड मिलिंग कैसे चलता है, मतलब कहाँ से आपका, यहाँ से देखो, अब आप देखोगे कि आपके पॉइंट एंड से यहाँ पर थोड़ी सी मात्रा में आपको मतलब एक प्रकार से एरो पॉइंटेड एंड में जाता हुआ मिलेगा। इसका मतलब है कि आपका जब कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है एक्टिन प्रोटीन की, ठीक है ना, जब कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है एक्टिन प्रोटीन की तो वो पॉइंट एंड से भी जुड़ सकता है, ठीक है, इतनी बात पता चली। इसके बाद बट, बट मेनली क्या होता है, यहाँ पर बड़ा वाला एरो आपको कहाँ से दिख रहा होगा, तो यहाँ पर बड़ा वाला एरो चमक रहा है आपको कहाँ से, वो चमक रहा है आपको बार बैंड से, यानी कि अधिक मात्रा में आप कहाँ से जुड़ने वाले हैं तो वो जुड़ेंगे बार बैंड से। ये बार बैंड और पॉइंट एंड याद रख लेना, क्योंकि एक्टिन फिलामेंट में आपसे पूछा जाता है। जर्नल स्टेटमेंट में जर्नल स्टेटमेंट देगा वो आपसे यही पूछेगा कि बताइए एक्टिन का फॉर्मेशन कौन से एंड से होता है, तो आपको तब आंसर देना है बार बैंड से, ठीक है ना, तब आपको आंसर देना है बार बैंड से। आपको हमेशा अगर आप इतना भी इतने झमेले में ना पढ़ना चाहते हो तो आप केवल एक बात याद रख सकते हो कि बार्ब एंड से, बार्ब एंड से हमेशा जो है आपका एसोसिएशन होगा, यानी कि कोई सा भी एक्टिन प्रोटीन एटीपी बाइंडेड, याद रख लेना एटीपी बाइंडेड प्रोटीन जो है वो बार्ब एंड से जुड़ेगा, जबकि जो आपका, आपका जो पॉइंटेड एंड होता है वहाँ से आपका डिसोसिएशन होगा, वहाँ से क्या होने वाला है, डिसोसिएशन होने वाला है। इसके बाद इसकी डायरेक्शन पूछते हैं तो भाई साहब याद रख लेना डायरेक्शन में इसकी हमेशा पॉइंटेड टू बार बैंड आती है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो भाई माना जाता है कि जब तक, जब तक एक्टिन प्रोटीन डिसोसिएशन, डिसोसिएशन नहीं होगी तब तक ये बार बैंड पे जा कर के नहीं जुड़ने वाला। तो सबसे पहले एक्टिन प्रोटीन डिसोसिएशन होगी, यानी कि जो एक्टिन प्रोटीन जुड़ी हुई है इसका एटीपी हाइड्रोलाइसिस होगा। हाइड्रोलाइसिस होने के बाद ये एडी जो एटीपी है वो एडीपी में कन्वर्ट होगी, यहाँ से इसका डिसोसिएशन होगा, यानी कि ये टूट जाएगी, और टूटने के बाद फिर दोबारा से एटीपी एक्सचेंज फैक्टर के थ्रू ये एडीपी से एटीपी में चली जाएगी, उसके बाद फिर दोबारा जा कर के ये ज्वाइंट हो जाएगी। तो सबसे पहला पॉइंट एंड से स्टार्टिंग होगी, पॉइंट एंड से डिसोसिएशन होगा, उसके बाद एसोसिएशन होगा जा करके वार्व एंड पर, ठीक है ना। तो डायरेक्शन भी आपको याद रखनी पड़ेगी। आगे यहाँ पर हमने छोड़ा था और यहाँ से हम अपना डिटेल में पढ़ने वाले हैं। हम देखेंगे कि कौन-कौन सी प्रोटीन आपकी काम करती है, चाहे फॉर्मेशन हो रहा हो एक्टिन फिलामेंट का, चाहे डिसोसिएशन हो रहा हो, चाहे कोई सा भी म्यूटेशन हो रहा हो, तो किस में कौन सी प्रोटीन आपकी इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। इसमें बात करेंगे एक्टिन बाइंडिंग प्रोटीन के बारे में, ठीक है ना। एक्टिन बाइंडिंग प्रोटीन कौन कौन सी होती है, modulate the assembly and disassembly of actin filament, यानी कि जब आपका एक्टिन फिलामेंट की असेंबली हो या फिर डिसअसेंबली हो तब वहाँ पर आपकी एबीपी प्रोटीन काम करती है, यानी एक्टिन वाइंडिंग प्रोटीन काम करती है। एवीडी या फिर actin interaction has diverse functionally, और जो आपकी एक्टिन वाइंडिंग डोमेन कह लो इसे, एक्टिन वाइंडिंग डोमेन या फिर actin interaction has diverse function. और एक बार अगर आपका एक्टिन फिलामेंट बन गया तो इसके काफ़ी सारे फंक्शन होते हैं जो हमने पीछे भी बात की है और आगे भी करने वाले हैं, ठीक है। Contribute to the cellular role of actin filament, यानी कि आपका जो है सेलुलर फंक्शन जितने भी होते हैं उसमें एक्टिन प्रोटीन आपके हेल्प करने वाले हैं। तो ये बेसिक बात थी जो मैंने आपको पहले ही बता रखी थी। अब आपको पॉइंट याद रखने हैं ये वाले, एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है ना। टाइम लो, ठीक है ना, टाइम लो। वैसे तो मैं आपको खुद इसमें टाइम ले लेकर के पढ़ा पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है ना, क्योंकि आपको जितना टाइम मिलेगा उतने आपका ज़्यादा याद रहेगा। तो सबसे पहला क्या होता है, सबसे पहला हमारा फॉर्मेशन होगा, ठीक है ना। किसी भी एक्टिन प्रोटीन का फॉर्मेशन हो रहा है। देखो मैं यहाँ पर अब सिंगल बना रहा हूँ, ट्राइमर की फॉर्म में नहीं बना रहा, ठीक है ना, ट्राइमर की फॉर्म में नहीं बना रहा, बट फिर भी आप समझ जाना कि एक्टिन प्रोटीन है, ठीक है ना। तो यहाँ पर इसका पॉइंट एंड है एंड दूसरी तरफ इसका बार्ब एंड होने वाला है, ठीक है ना। एक तरफ एक तरफ पॉइंटेड एंड, दूसरी तरफ इसका बार्ब एंड होने वाला है। तो याद रख लेना फिलामेंट के इनिशिएशन में, यानी कि स्टार्टिंग में, या फिर हम कह सकते हैं पॉलीमराइजेशन में, याद रख लेना इसकी स्टार्टिंग में जो फिलामेंट की स्टार्टिंग होती है इनिशिएशन में एंड पॉलीमराइजेशन में आपको दो प्रोटीन काम आती है, एक होती है A R P two by three and दूसरी होती है फॉर्मेलिन। फॉर्मेलिन जैसे कि इसके नाम से ही पता चला है कि किसी चीज़ को बनाना, फॉर्म करना है, तो वहीं से आप इसको याद रख सकते हो। फॉर्मेलिन मतलब किसी चीज़ का फॉर्मेशन करना है, और फॉर्मेशन किसका करना है आपको, जो एक्टिन प्रोटीन है उसका है, ठीक है ना। इनिशिएशन कराने के लिए जो स्टार्टिंग है, स्टार्टिंग कराने के लिए A R P two by three protein की ज़रूरत आपको पड़ने वाली है। इतनी बात आपको याद रखनी है, ठीक है ना। तो ये पहली प्रोटीन थी आपकी A R P two by three and formalin, ये थी आपकी पॉलीमराइजेशन के लिए एंड इनिशिएशन के लिए। दूसरे नंबर की आती है फिलामेंट स्टेबलाइजेशन, यानी कि ये फिलामेंट अपने जो रूप है इसका उसमें बना रहे, इस फिलामेंट ये ब्रेकडाउन ना हो, कहीं से से कोई इंजुरी ना आए, उसके लिए आपको दो प्रोटीन की ज़रूरत होती है। एक होती है नेव्यूलिन, दूसरी होती है ट्रोपोमाइसिन। इंपॉर्टेंट प्रोटीन ट्रोपोमाइसिन होती है, ट्रोपोमाइसिन को आप आगे देखोगे, नेव्यूलिन का नाम भी मत भूलना, ठीक है ना। एंटी एंटी याद रख लेना, स्टेबलाइज करना है। अगर आपको अपने अपने लिए कुछ करना है तो आप नेट की सहायता लेते हो, ठीक है ना। नेट जो आपका जि, जिस चीज़ की आप यूज कर रहे हो, जिसके थ्रू आप वीडियो देख रहे हो, तो सेम यहाँ पर एंटी याद कर लेना, एंटी मतलब नेट। जो भी आप प्रोनाउंसिएशन करना चाहते हो, अपने आप को स्टेबलाइज करना चाहते हो, निखारते हो, उसके लिए आपको यूट्यूब वगैरह की ज़रूरत पड़ती है।
और यूट्यूब कैसे चलता है, नेट से चलता है। तो नेब्यूलिन एंड ट्रोपोमाइसिन आपको याद रखनी है कि अगर इस फिलामेंट, एक्टिन फिलामेंट को स्टेबलाइज करके रखना है, स्थिर करके रखना है, बना करके रखना है, तो इसके लिए हमें नेब्यू, नेब्यूलिन ट्रोप, नेब्यूलिन प्रोटीन एंड ट्रोपोमाइसिन की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, आ गया समझ में। इसके बाद तीसरे नंबर क्या आ गई आपकी फिलामेंट क्रॉस लिंकिंग, ठीक है ना, फिलामेंट क्रॉस लिंकिंग। अब फिलामेंट क्रॉस लिंकिंग क्या होती है कि जब एक फिलामेंट दूसरे फिलामेंट से जुड़ता है उसको बोलते हैं क्रॉस लिंकिंग, ठीक है ना। तो उसके लिए आपको दो प्रकार के प्रोटीन चाहिए, एक तो होती है आपकी अल्फा एक्टिनिन, एक तो होती है अल्फा एक्टिनिन, दूसरी आ जाती है आपकी फिलामिन, फिब्रिन एंड बिलिन, ठीक है ना। तो ये दो प्रकार की प्रोटीन आपको चाहिए होती है फिलामेंट के क्रॉस लिंकिंग में। आगे देखेंगे किस प्रकार से आपका काम आने वाली है, ठीक है ना। इसके बाद एंड कैपिंग आ जाता है नंबर फोर। एंड कैपिंग का मतलब क्या होता है कि आपके जो है जो, जो भी आपका एक्टिन फिलामेंट बना हुआ है जब वो कंप्लीट हो जाता है तो अब हमें ज़रूरत होती है एक एंडिंग कैप की, ठीक है ना। जो यानी कि जो आपका एक्टिन फिलामेंट बना हुआ है उसके दोनों किनारे पे एक कैप लगा दिया जाता है, जिससे कि पता लगता है कि हाँ भाई ये प्रोटीन आपकी कंप्लीट हो चुकी है, एक्टिन फिलामेंट आपका cytoskeleton जो है कंप्लीट हो चुका है, अब और ज़्यादा लेंथ इसकी नहीं बढ़ानी, तो एक कैप लगा दिया जाता है, ठीक है ना। इस पर एक कैप लगा दिया जाता है जो कि होता है cap Z and tropomodulin, cap Z and tropomodulin याद रख लेना। मॉडुलिन, मॉडुलिन देखो कैप का मतलब तो खुद कैप आ गया, cap Z, and modulin, modulin का मतलब आप याद कर सकते हो इसको मॉड्यूलेट कर दिया है, यानी कि इसको जो है पूरा का पूरा सिस्टम हमने कैपिंग सिस्टम में भेज दिया है इसको, ठीक है ना। तो ये दोनों भी आप याद रख सकते हो, ट्रोपोमोडुलिन एंड कैप जेड। ये प्रोटीन आपको याद रखनी पड़ेगी भाई साहब अगर आप सी एस आई आर के लिए तैयारी कर रहा होता हूँ, ठीक है ना। इसलिए मैं यहाँ पर आपको टाइमिंग लेकर के बता रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है आप इस लेक्चर को देखोगे, अगर मैं यहाँ पर जल्दी जल्दी बता करके भाग जाऊँगा तो आप अपनी तरफ से थोड़ा इतना एफर्ट नहीं करोगे, और जो पहली बार दे रहे हैं वो तो एफर्ट करेंगे ही नहीं, बट ये इंपॉर्टेंट है, ये प्रोटीन आपकी इंपॉर्टेंट है, चाहे कैप जेड हो, ट्रोपोमोडुलिन हो, ट्रोपोमाइसिन हो, फिल, फिलामिन हो, फिम्ब्रिन हो, बिलिन हो, आपको पता होना चाहिए कि कौन सी प्रोटीन का कौन सा डिफरेंट फंक्शन है, एक्टिन फिलामेंट के लिए कौन सी प्रोटीन किस चीज़ का काम करवा रही है, ठीक है। इसके बाद नंबर पाँच भी आती है आपकी फिलामेंट सेवरिंग या फिर डीपोलीमराइजेशन। देखो सेवरिंग का क्या मतलब होता है कि अगर एक्टिन फिलामेंट, एक्टिन फिलामेंट को यहाँ से बीच में से इन बिटवीन ब्रेक डाउन कर दिया जाए या फिर उसको डीपोलीमराइजेशन कर दिया जाए, यानी कि जो इसके जो आपके जो ये प्रोटीन का पॉलीमराइजेशन होता उसको रोक करके अब आपके वन बाई वन बाई ये जो आपके एक्टिन प्रोटीन लगी हुई है, जी एक्टिन प्रोटीन लगी हुई है, इसको हटाने का काम कौन करता है या फिर इसको बीच में तोड़ने का काम कौन करता है कि आपके एक थे, ये एक एक्टिन प्रोटीन थी, अब इसके दो पार्ट में तोड़ दिया गया है, तो वो करता है आपका ए डी एफ कोफिलिन। याद रख लेना, A D F cofilin, A D F cofilin, A D F cofilin. देखो जैसे कि इसके नाम से भी पता चल रहा है, अब यहाँ पर कोफिलिन हो गया, तो जब इंसान जो है डेड हो जाता है, मर जाता है, तो उसके लिए कफन वफन कफन वगैरह लाते हैं, तो आप उस चीज़ से भी इसको कोरिलेट कर सकते हो। यानी कि जब आपका जो एक्टिन फिलामेंट है उसका डीपोलीमराइजेशन हो रहा है, सीवरिंग हो रही है, यानी कि उसका डेड हो रहा है, तब ए डी एफ कोफिलिन की जरूरत पड़ रही है। बात समझ में आ गई? तो इसका नाम नहीं भूलना। फिर इसके बाद जैल्सोलिन आप याद रख सकते हो, थाइमोसिन याद रख सकते हो। जैल्सोलिन एंड थाइमोसिन इंपॉर्टेंट है, ये दोनों नाम भी नहीं भूलना आपको, जैल्सोलिन एंड थाइमोसिन, ठीक है ना, थाइमोसिन। आगे बात समझ में। इसके बाद मोनोमर बाइंडिंग, छठे नंबर की आती है मोनोमर बाइंडिंग, ठीक है ना। मोनोमर बाइंडिंग क्या होती है, जब आपकी वन बाई वन, याद रख लेना ये प्रोटीन कैसे जुड़ी हुई थी, ये ट्राइमर के रूप में जुड़ी हुई थी, याद रख लेना ये कैसे जुड़ी हुई थी, ट्राइमर के रूप में जुड़ी हुई थी। मैंने यहाँ पर आपको पहले बताया था कि भाई देखो मैं एक ही चीज़, एक ही प्रोटीन को लेकर चल रहा हूँ, बट आपको जब मोनोमर बाइंडिंग होती है तब वहाँ पर आपको दो प्रकार के प्रोटीन चाहिए होती है, एक का नाम होता है प्रोफिलिन एंड दूसरे का नाम होता है ट्वीनफिन, ट्वीनफिन, ठीक है ना, क्या नाम होता है, ट्वीनफिन। जब आपको मोनोमर बाइंडिंग यहाँ पर मतलब जब आपका filament one actin protein, one actin protein, one actin protein, one by one जुड़े हैं, यानी कि मोनोमर टाइप में जुड़े, तब वहाँ पर आपको प्रोफिलिन और आपको ट्वीनफिन की जरूरत पड़ेगी, ये दो प्रोटीन की जरूरत पड़ेगी, ठीक है ना। इसके बाद actin filament linkage to other protein, यानी कि जब एक्टिन फिलामेंट किसी दूसरी प्रोटीन के साथ, ठीक है ना, किसी दूसरे प्रोटीन के साथ जुड़ता है, तब यहाँ पर कौन कौन सी प्रोटीन काम में आने वाली है, तो डिस्ट्रोफिन, स्पेक्ट्रिन, टैलिन, विनकुलिन, ठीक है ना, विनकुलिन। तो तीनों चारों के नाम आपको याद रखना है, टैलिन एंड विनकुलिन को नहीं भूलना भाई साहब, टैनी, टैलिन एंड विनकुलिन और स्पेक्ट्रिन आपको आरबीसी में देखने को मिलेगा, ठीक है ना, डिस्ट्रोफिन आपको मसल्स में देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको नहीं भूलनी है। वैसे आप देखो अभी तक हमने नाम देखे हैं, मैं इनको आगे आपको पढ़ाने वाला हूँ वन बाय वन कि आपका इनिशिएशन कैसा होता है, स्टेबलाइजेशन कैसा होता है, क्रॉस लिंकिंग कैसा होती है, एंड कैपिंग कैसे होती है, तो वो मैं आपको अब, अब पढ़ाने वाला हूँ। बट इस टेबल को मत भूलना, इस लेक्चर के लिए ये टेबल इंपॉर्टेंट है, आई रिपीटेड, इस टेबल को मत भूलना भाई साहब। दो नंबर में आपसे प्रोटीन ही पूछी जाती है, आपको दे देगा कि बताइए फिलाम केराटिनिन, सॉरी आपके जो एक्टिन फिलामेंट होता है उसको स्टेबलाइज करने के लिए कौन सी प्रोटीन की ज़रूरत होगी, आपको कुछ एग्जाम्पल दे देगा जैसे कि नेब्यूलिन, कैपजेट, ट्रोपोमोडुलिन। तो अब आपको अपना आंसर देना होता है। आपने जब प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर देखोगे तो आपको इसी प्रकार के क्वेश्चन मिलेंगे दो दो नंबर के, तो वहाँ पर आपका आंसर होने वाला है नेब्यूलिन, ठीक है ना। तो इसलिए ये आपके लिए जो टेबल है वो इम्पोर्टेंट है, इसको याद करके जाना, ठीक है। इसके बाद हम एक्टिन रीमॉडलिंग देखते हैं। अब एक्टिन रीमॉडलिंग क्या होती है, आप पहले रीमॉडलिंग को समझो कि भाई साहब एक बार तो हम मतलब एक बार किसी का मेकअप हो गया, ठीक है ना, एक बार मेकअप हो गया मतलब एक बार उसने अपनी जो है वो सजना संवरना कर लिया, बट अगर उसको दोबारा से उसका मेकअप बिगाड़ करके दोबारा से उसको रीमॉडलिंग करी जाए, दोबारा से मेकअप करा जाए, तो उसको बोलते हैं रीमॉडलिंग, ठीक है ना। सेम काम आपका होता है फिलामेंट के साथ, एक्टिन फिलामेंट के साथ, कि वहाँ पर एक बार आपका जो है पूरा का पूरा, पूरा का पूरा यहाँ पर क्या होने वाला है, पूरा का पूरा एक बार आपका एक्टिन फिलामेंट बन जाएगा, बट कुछ कुछ फैक्टर ऐसे आते हैं, कुछ प्रोटीन ऐसे आते हैं कि वे फैक्टर क्या कर देते हैं, इसको थोड़ा सा मतलब जो इस, इस इसने जो क्रीम पाउडर लगाया हुआ था अपने ऊपर, दोनों तरफ जेट कैप लगाया हुआ था, ठीक है ना। इसके बाद डिफरेंट डिफरेंट टाइप की प्रोटीन आपके अपने ऊपर स्टेबलाइज, जैसे कि नेब्यूलिन, ट्रोपोमाइसिन, ये सारी चीज़ प्रोटीन लगाई थी, तो ये सारी के सारी प्रोटीन हट जाती है जब वहाँ पर सीवियर प्रोटीन आती है या फिर क्रॉस लिंकिंग की बात आती है, तो इसका मेकअप थोड़ा सा बिगड़ जाता है एक्टिन फिलामेंट का। तो अब इसको दोबारा से अपने ऊपर मेकअप करना होता है, तो उसको कहते हैं actin remodelling. Some actin binding protein bind along the length of actin filament, stabilize them और cross linking them to one another. यानी कि आपका जब एक्टिन फिलामेंट को जब क्रॉस लिंकिंग करनी होती है किसी दूसरे के साथ या फिर अपनी जो है ब्रांच बढ़ानी होती है, तब वहाँ पर रीमॉडलिंग का केस हमें देखने को मिलता है। Other stabilize by capping the end and and preventing dissociation, ठीक है ना। और वहाँ पर आप क्या देखोगे कि आपको कभी-कभी ये देखने को मिलेगा कि ऑटोमेटिकली जो कैप होता है वो हट जाता है, तो कैप को दोबारा से लगाना, दोबारा से ज्वाइंट कराना, वो रीमॉडलिंग है। Other promote dissociation while other regulate the exchange of ATP for ADP। और आपको पता होगा कि जो पॉइंट एंड होता है, पॉइंट एंड से हमेशा आपके जो है वे डिसोसिएशन होते रहते हैं जी प्रोटीन, तो उनका जो है एक्टिव, उनका जो उनको क्या करना पड़ता है, उनको आपका एसोसिएट करना पड़ता है, जिसके लिए आपको जो है ये एक्टिन की रीमॉडलिंग करनी पड़ती है।
ठीक है ना। तो देखो अब इसको समझो क्या है कि आपका कोई एक एक्टिन फिलामेंट था, ये आपका एक कंप्लीट एक्टिन फिलामेंट था, इसको जो है कैपिंग करी गई, चाहे तो आपका जेड कैपिंग हो सकता है या फिर ट्रोपोमोडुलिन हो सकता है, नाम याद रख लेना, जेड कैप या फिर कैप जेड या फिर ट्रोपोमोडुलिन, ठीक है ना। तो कैपिंग करी गई, बहुत अच्छी बात है। फिर फिलामेंट स्टेबलाइज किया गया, ये देखो ये स्टेबलाइज प्रोटीन है। स्टेबलाइज प्रोटीन कौन सी होती थी, तो आपको नाम याद रखने पड़ेंगे कि स्टेबलाइज प्रोटीन आपकी कौन सी होती है। तो देखो यहाँ पर स्टेबलाइज प्रोटीन में नेब्यूलिन एंड ट्रोपोमाइसिन, ये दोनों प्रोटीन होती है, नाम याद रखने हैं, नेब्यूलिन एंड ट्रोपोमाइसिन में आपका क्या हो रहा है कि आपका जो है वो इसको जो है स्टेबलाइज कराया जा, कराया जा रहा है, जो आपकी एक्टिन प्रोटीन है, ठीक है ना। कौन कौन से नाम देखे हमने, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, एक्चुअली जब लिखूंगा तभी आपके समझ में अच्छा आने वाला है। तो एक तो देखा आपने कैप जेड, ठीक है ना, क्या देखा कैप जेड, एंड दूसरा था आपका ट्रोपोमोडुलिन, ट्रोपो ट्रोपोमोडुलिन, ट्रोपोमोडुलिन, ठीक है ना, ट्रोपोमोडुलिन। यहाँ पर जो स्टेबलाइज में नेब्यूलिन था आपका, याद रख लेना क्या था, नेब्यूलिन था, नेब्यूलिन एंड ट्रोपोमाइसिन, ठीक है ना, नेब्यूलिन एंड एंड आपका ट्रोपोमाइसिन। एक्चुअली माउस चल नहीं पा रहा, तो आप देखो आप याद भी रख सकते हो, ठीक है ना, याद रख सकते हो आप अपना जो डायग्राम जब बनाओगे तो उसमें इसी प्रकार से आप लिख लेना, ठीक है ना, यानी कि स्टेबलाइज करने के लिए ट्रोपोमाइसिन। अब इसके बाद क्या हुआ, ये पूरी की पूरी आपकी जो है एक एक्टिन फिलामेंट यहाँ पर बन गया था, बट कुछ प्रोटीन आई जैसे कि सीवरिंग प्रोटीन, जो कि कैसी थी आपकी एडीपी कोफिलिन, एडीपी कोफिलिन कौन सी प्रोटीन थी सीवरिंग प्रोटीन में, एडीपी कोफिलिन, ठीक है ना। यहाँ पर देखो मैंने आपको बताया था कि जो आपका जो सीवरिंग कराने वाला था, डिपोलीमराइजेशन करवाने वाला था, एडीएफ कोफिलिन, एडीएफ कोफिलिन, जैल्सोलिन और आपका थाइमोसिन। तो ये आपको याद रखना है। यानी कि यहाँ पर देखो क्या हुआ कि जब आपकी सीवियर प्रोटीन आई तो इसने इसको बीच में से, यानी कि मिडिल में से इसने क्या काम किया, इसने इसको कट लगा दिया, इसने इसको कट लगा दिया। यहाँ पर और अच्छे से इसको समझो, देखो यहाँ पर ये आपको डिफरेंट कलर नज़र आ रहा होगा, ये जो डिफरेंट कलर नज़र आ रहा है ये आपकी सीवियर प्रोटीन है, यानी कि इसने इसको बीच में से कट लगा दिया, ठीक है ना। तो अब कट लगा दिया तो ऐसा तो है नहीं ये पड़ा रहेगा, ये ये आप ये आगे फिर ग्रो करेगा, ठीक है ना। अब ये दो भागों में बट गया है, मान लो इसको मैं यहाँ पर बना रहा हूँ, ये आपका कैप जेड है और ये आपकी ये इतनी प्रोटीन थी जो कि बीच में से कटी थी। तो अब क्या होने वाला है, अब दोबारा से आपका जो फॉर्मिंग प्रोटीन है वो आएगी, वो आने के बाद ये दोबारा से अब इसको बनाना स्टार्ट कर देगी, ठीक है ना। दोबारा से इस पर एक्टिन प्रोटीन लगाना स्टार्ट कर देगी जो आपकी फॉर्मिंग प्रोटीन होगी, ठीक है ना। सेम इसी प्रकार से जो दूसरा बना हुआ है, जो दूसरा अलग हुआ है, वो भी इसी प्रकार से ग्रो करेगा, ठीक है ना। उसके लिए भी आपको फॉर्मिन प्रोटीन चाहिए, यानी कि जो पॉलीमराइजेशन करेगा ऐसी प्रोटीन चाहिए। और इसी चीज़ को इसी चीज़ को एक्टिन यहाँ पर क्या बोला गया है, इसी चीज़ को आपका एक्टिन रीमॉडलिंग बोला गया है। अब दूसरा क्या होता है, आपने एक केस तो ये देख लिया, अब दूसरे केस में क्या होने वाला है कि भाई साहब यहाँ पर जो है क्रॉस लिंकिंग का मामला आता है। क्रॉस लिंकिंग मतलब कोई एक एक्टिन फिलामेंट था, अब उससे कोई दूसरा फिलामेंट आकर के जुड़ेगा, ठीक है ना। जब दूसरा फिलामेंट आकर जुड़ेगा तो यहाँ पर तो देखो बीच में इसने स्टेबलाइजिंग प्रोटीन लगा रखी होगी, लगा रखी थी, बट अब स्टेबलाइजिंग प्रोटीन को यहाँ से हटना पड़ेगा, क्योंकि अगर ये नहीं हटेगी तब तक आपकी दूसरी एक्टिन फिलामेंट आकर के जुड़ नहीं पाएगी। तो आपको क्रॉस लिंकिंग प्रोटीन के बारे में भी पता होना चाहिए कि आपका क्रॉस लिंकिंग प्रोटीन कौन सी थी, अल्फा एक्टिनिन एंड आपका फ्लैमिन, फिमरिन एंड बिलिन, ठीक है ना। तो आपको ये तीनों चारों नाम याद होने चाहिए, अल्फा एक्टिनिन, फ्लामिन, फिमरिन, बिलिन। ये आपका क्या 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 काम करवा रही है, क्रॉस लिंकिंग का काम करवा रही हैं दो क्रेटिनिन सॉरी दो एक्टिन फिलामेंट में, ठीक है ना। इतनी बात पता चली, बहुत अच्छी बात है। अब तीसरा ऐसा होता है कि जो इसका कैप सिस्टम है, जो इसका कैप सिस्टम है उसमें थोड़ी दिक्कत आ जाती है। देखो यहाँ पर कलर देखो, यहाँ पर डार्क ग्रीन है, यहाँ पर आपको डार्क ब्लू मिलेगा, यहाँ पर जो है वो फीका पड़ जाता है ये कलर, ठीक है ना। तो यहाँ पर इसके कैपिंग में प्रॉब्लम आ जाती है। जैसे ही कैपिंग में प्रॉब्लम आई, यहाँ से कैप हट जाएगा, ये कैप हट जाएगा और इसके क्या होगी, दोबारा से फिर पॉलीमराइजेशन वगैरह स्टार्ट हो जाएगा, ये यहाँ से हट जाएगा जैसे इसके आपके कैप में प्रॉब्लम आएगी, ठीक है ना। जैसे इसके एंड पे प्रॉब्लम आएगी, ये एंड हट जाएंगे और दोबारा से ये आपका जो है एक्टिन प्रोटीन जो है वो अगर एडीपी एक्टिन प्रोटीन का हाइड्रोलाइसिस हो गया तो वो एडीपी में कन्वर्ट हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा तो यानी कि यहाँ से वो डिसोसिएशन हो जाएगा, यहाँ से इसका डिसोसिएशन हो जाएगा। और जब डिसोसिएशन होगा तो फिर दोबारा से आपका जो है एसोसिएशन होएगा by the help of ATP. ATP यहाँ पर दोबारा से आ जाएगा, एटीपी एडीपी एक्सचेंज प्रोटीन, ठीक है ना। इसके थ्रू आपका जो एडीपी है वो एटीपी में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ होती है आपकी रीमॉडलिंग की। तो आपकी देखो रीमॉडलिंग इस प्रकार से हो सकती है। अब यहाँ पर आपको याद क्या रखना है, यहाँ पर याद रखना है आपको प्रोटीन के बारे में कि कौन सी प्रोटीन आपकी सीवरिंग प्रोटीन होती है, कौन सी प्रोटीन आपकी कैप यानी कि एंड जो आपको कैपिंग करा रही है वो वाली प्रोटीन कौन सी है, क्रॉस लिंकिंग वाली प्रोटीन कौन सी है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है ना। इतनी बात पता चली, बहुत ही अच्छी बात है। अब चलते हैं आगे।
अब देखो पॉलीमराइजेशन कैसा होता है, one by one step by step हम समझने की कोशिश करेंगे। Initiation of actin filament polymerization के पॉलीमराइजेशन आपका किस प्रकार से होता है। तो सबसे पहले स्टेप को, पॉलीमराइजेशन के पहले स्टेप को हम कहते हैं न्यूक्लिएशन, न्यूक्लिएशन बोलते हैं, ठीक है ना। Nucleation is the rate limiting step. जो न्यूक्लिएशन होता है वो रेट लिमिटिंग स्टेप होता है, यानी कि यहीं से आपका जो है हम इसको, जो आपका फिलामेंट है, जो एक्टिन फिलामेंट है, इसको हम क्या कर सकते हैं, इसको हम रोक सकते हैं। काफ़ी सारी आपकी दवाइयाँ आती हैं, मेडिसिन आती है जो कि न्यूक्लिएशन पार्ट पर वर्क करती है, जिससे आपका एक्टिन प्रोटीन नहीं बन पाता, ठीक है ना। यानी कि ये रेट लिमिटिंग है, इसलिए कैसी है, रेट लिमिटिंग है। यहाँ पर काम क्या करता है, जैसे आपका पॉलीमराइजेशन होता है, मैंने आपको बताया था कि आपका पॉलीमराइजेशन के लिए फॉर्मिन एंड आपका A R P two three complex चाहिए होता है। तो यहाँ पर क्या होगा कि formalin and A R P two three complex determine यानी कि निर्धारण करता है where filament are formed by facilitating nucleation, ठीक है ना। यानी कि आपका जो फॉर्मिंग प्रोटीन है एंड आपका A R P two three complex है, वही आपका डिटरमाइन करता है कि भाई साहब आपकी जो है न्यूक्लिएशन फैसिलिटेटिंग कराएं या फिर नहीं करवाएं। तो formalin nucleate long unbranched actin filament, जो फॉर्मिन होते हैं वे क्या होते हैं, वे आपके लॉन्ग होते हैं, और आपके जो फॉर्मेलिन न्यूक्लिएटेड होते हैं वे क्या होते हैं, वे लॉन्ग होते हैं। देखो यहाँ पर क्या था वो समझो, एक डायमराइजेशन था, ठीक है ना। डायमराइजेशन था किसका, फॉर्मेलिन डायमर का, ठीक है ना। इसलिए इसको ये डायमराइजेशन, इसलिए इसको डायमर बोला गया है। तो फॉर्मेलिन नाम की प्रोटीन थी। अब प्रोटीन ने क्या काम किया कि यहाँ पर देखो ये आपका फर्स्ट एक्टिन है, ये आपका फर्स्ट एक्टिन है, इसको अपने अंदर जो है मतलब वो अपने ग्रुप में ले लिया स्टार्टिंग में। इसके बाद ये जो दूसरा वाला था, ये जो दूसरा वाला था इसको, अब इसको क्या काम किया, इसको जो पहला वाला था पहले वाले को इसने थोड़ा सा धकेल दिया, धकेल दिया, और जो दूसरा वाला था दूसरे वाले को अपने पास बुला लिया, ठीक है ना। अब इसने क्या काम करा, इसने अब तीसरे नंबर पे गया है, तीसरे नंबर पे इसने जो तीसरा वाला था उसको अपने पास बुलाया, पहले और दूसरे को इसने धकेल दिया। फिर जब ये फोर्थ स्टेप पे गया, पहले दूसरे तीसरे को इसने अपने अंदर से धकेल दिया और चौथे को इसने पकड़ लिया। यानी कि जो पहले जुड़ा वो पहले निकलेगा। यानी कि देखो यहाँ पर वन था तो वन बाहर आया, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा, फिर छठा। इस प्रकार से मतलब कि ये जिस एक्टिन को पकड़ेगा, जिस भी एक्टिन को पकड़ेगा उसको अपने अंदर लेगा और उसको जोड़ देगा, जो मतलब इसने बना दिया। जैसे कि यहाँ पर देखो एक प्रकार से ये चैन टाइप की बना रहा है, ठीक है ना, चैन टाइप की यहाँ पर ये बना रहा है। तो ये था इसका इनिशिएशन, एक्टिन फिलामेंट का इनिशिएशन ये था, ठीक है ना। तो अब आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं कि देखो हमारा इनिशिएशन हो गया, पूरा का पूरा इनिशिएशन होकर के इसी प्रकार से हमारी पूरी की पूरी एक एक्टिन फिलामेंट बन जाएगी, ठीक है। अब देखो इसका डीपोलीमराइजेशन कैसा होता है या फिर सीवरिंग किस प्रकार से होती है। डीपोलीमराइजेशन का मतलब होता है कि आपका जो एक्टिन फिलामेंट बना था अब उसको जो है वो समाप्त करना, यानी कि उसे एक प्रकार से उजाड़ देना, ख़त्म करना, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर काम आती है आपकी एडीएफ कोफिलिन प्रोटीन, ठीक है ना, याद रख लेना एडीएफ कोफिलिन। एडीएफ का मतलब होता है actin de depolymerizing factor, actin depolymerizing factor ADF की full form. Family modified existing filament, ठीक है ना। Enhance the rate of dissociation of actin ADP monomers from the point end and the remain bound to the monomer preventing their reincorporation. अब देखो क्या होता है वो देखने की कोशिश करो, यहाँ पर डीपोलीमराइजेशन की ज़रूरत क्यों पड़ी। तो देखो भाई साहब, जब आपका एक्टिन फिलामेंट मान लो कोई सा भी आपका ये वाला एक्टिन फिलामेंट बन रहा था, बट बन तो बन तो क्या हुआ, ये कुछ दूर तक तो सही बना, कुछ दूर तक तो सही बना, बट यहाँ पर इसके अंदर आ गई खराबी। तो अब जो ख़राब वाला पार्ट है, जो ख़राब वाला पार्ट है जहाँ पर आपकी बॉन्डिंग सही से नहीं हो पाई, यहाँ पर ख़राबी आने का मतलब क्या है कि यहाँ पर आपकी बॉन्डिंग लूज हो सकती है, या फिर जो बॉन्डिंग हुई है मान लो आपकी किसी और एलिमेंट से होनी थी बट कहीं और जा कर के बॉन्डिंग हो गई है, तो इस प्रकार की जो खराबी आती है। फिर क्या होता है, जो हमारे सेल की इम्यूनो सिस्टम है वो कहेगा कि भाई इसको इसका डीपोलीमराइजेशन करो। तो यहाँ पर जो पॉइंटेड एंड होते हैं, याद रख लेना हमेशा जो डीपोलीमराइजेशन होगा वो पॉइंटेड एंड से ही होगा। Always depolymerization start from pointed end, इस बात को आपको याद रखना है। तो यहाँ से देखो आपका जो है डीपोलीमराइजेशन होगा, यानी कि यहाँ से जो है आपकी एडीएफ कोफिलिन नाम की प्रोटीन आएगी और आने के बाद one by one step by step एक एक जी एक्टिन, याद रख लेना जी एक्टिन, और जी एक्टिन में भी ये कौन सा होने वाला है, एडीपी बाइंड, ठीक है ना, कैसा होने वाला है, एडीपी, एडीपी बाइंड होने वाला है, ठीक है ना। तो यहाँ से ये क्या काम करेंगी, ये इसको वन बाय वन हटाएंगे, ठीक है ना, हट गया। इसके बाद क्या होगा, आपका प्रोफिलिन आएगा। प्रोफिलिन मैंने आपको बताया था कि मोनोमर बाइंडिंग होता है। प्रोफिलिन कैसा बताया था मैंने आपको, मोनोमर बाइंडिंग होता है, ठीक है ना, मोनोमर बाइंडिंग होता है। ये क्या काम करेगा, ये अब आपका जो है एटीपी में, मतलब जो आपका एडीपी है उसको एटीपी में चेंज कन्वर्ट करवाएगा, यानी कि एक प्रकार से आपका जो है ज्वाइंडिंग का काम करेगा। जो अब आपकी एटीपी रहेगी, ये वाली एटीपी रहेगी, याद रख लेना, इससे आपका प्रोफिलिन जुड़ा हुआ है और ये जो आपकी प्रोटीन है ये आपकी जी, याद रख लेना इसको पूरा बोलेंगे G A T P, G A T P, G A T P actin protein, G A T P actin protein, इसको पूरा नाम दिया जाएगा, ठीक है ना। तो अब आप इस प्रकार से समझ सकते हो। तो डीपोलीमराइजेशन हमारे लिए अच्छा है, ना कि बेकार है। और डीपोलीमराइजेशन हमेशा पॉइंटेड एंड से होता है। और जो डीपोलीमराइजेशन में जो आपके A D P actin, A D P actin dissociation हुआ है, वो आपका प्रोफिलिन के साथ जुड़ करके एटीपी में, मतलब जो आपका एडीपी है वो एटीपी में कन्वर्ट होगी। देन आपका मोनोमर, मतलब दो बार से इस पर जुड़ना, यानी कि बार वैन से, यहाँ से मैं अगर इसको बनाना चाहूँ तो यहाँ से बार वैन से जुड़ना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। इस प्रकार से आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको ही तो ट्रेडमिलिंग बोलते हैं भाई साहब। देखो यहाँ पर क्या होता है, जब आप देखते हो ये आपको जिम में इंस्ट्रूमेंट मिलता है, वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर एक खड़ा रहता है और एक पट्टा टाइप सा रहता है जो जिस पर आप भागते हो, जिस पे आप भागते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, जैसे जैसे आप इसको पीछे की तरफ धकेलोगे अपने पैर से, ये पीछे की तरफ आएगा और दो बार ऐसा ये जो पट्टा होता है ये आगे की तरफ आ जाएगा, ठीक है ना। तो एक प्रकार से ट्रेडमिलिंग टाइप का हो जाता है। तो ये सेम चीज़ कैसी बना रहा है, ये ट्रेडमिलिंग, यानी कि यहाँ से निकल रहा है फिर जुड़ रहा है, निकल रहा है, जुड़ रहा है, निकल रहा है, जुड़ रहा है, ठीक है ना। तो यही आपका ट्रेडमिलिंग सिस्टम कहलाता है। तो इतनी बात को याद रख लेना। अब चलाते हैं भाई साहब नेक्स्ट। फिर इसके बाद क्या आता है, फिर सीवरिंग देख लेते हैं कि सीवरिंग यानी कि एक प्रकार से जो इंजुरी होती है वो देख लेते हैं कि इंजुरी किस प्रकार से होती है। तो यहाँ पर भी क्या काम करता है, असल में इंजुरी यही होती है। असल में जो फिलामेंट के लिए अगर कोई सी दूसरी, यहाँ पर देखो डीपोलीमराइजेशन में आपका क्या होता है कि पॉइंटेड एंड से अलग होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रख लेना, डीपोलीमराइजेशन हमेशा पॉइंटेड एंड से होगा, बट आपका जब सेवरिंग होगी, ठीक है ना, सेवरिंग बोल लो इसको, ठीक है ना, तो तब कहाँ से होने वाला है, तब आपका इन बिटवीन होने वाला है, यानी कि आपका जो ब्रेकडाउन है वो कहाँ से होगा, वो बीच में से होने वाला है, ठीक है। एक सेकेंड मैं इसको, हाँ यहाँ से, ठीक है ना, तो अब आपका यहाँ से बीच में से ब्रेकडाउन होने वाला है।
ठीक है ना। देखो ये एडीपी कोफिलिन, एडीएफ कोफिलिन प्रोटीन बीच में आकर के जुड़ेगी और इसको दो हिस्सों में कन्वर्ट कर देगी, दो हिस्सों में कन्वर्ट कर देगी। एक तरफ आपका जो है बिल्कुल बेकार हो चुका फिलामेंट है, ये जो आपका बिल्कुल बेकार हो चुका फिलामेंट है ये बाद में जो है आपका लाइसोसोम्स के अंदर चला जाएगा, जहाँ पर ये डिग्रेड हो जाने वाला है, जहाँ पर ये डिग्रेड हो जाने वाला है। एंड जो दूसरा जो सही वाला है वो आपका फर्दर यहाँ पर क्या होने वाला है, फर्दर इसका पॉलीमराइजेशन में चला जाएगा ये, यानी कि फर्दर यहाँ से एक्टिन एक्टिन प्रोटीन बन जाएगी। देखो यहाँ पर हुआ क्या वो देखो कि मान लो भाई साहब पहले आपका पूरा का पूरा एक एक्टिन फिलामेंट था, यहाँ से हमें पता चला कि यार हमारा हमारा जो है वो आधा फिलामेंट ख़राब है। तो अब हम क्या करेंगे, मतलब जो हमारी सेल है वो क्या करेगी, वो पुकारेगी कि एडीएफ कोफिलिन इधर आओ, एडीएफ कोफिलिन आएगा, एडीएफ कोफिलिन आकर के पूछा कि हाँ भाई डीपोलीमराइजेशन करवाना है या फिर सेवरिंग करानी है, यानी कि बीच में से कट करवाना है। तो इसको सिग्नल मिलेगा कि नहीं नहीं एक काम करो यार, देखो हमारा इतना हिस्सा तो सही है बट ये जो ऊपर का हिस्सा है ये ख़राब है, तो तुम एक काम करो जो हमारा ख़राब वाला हिस्सा है इसे काट दो। अब देखो यहाँ पर आप जब देखोगे तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर आपको बाइंडिंग बड़ी अच्छी सी मिल रही है, तो यहाँ पर आपको राउंड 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 सर्कल मिल रहे हैं, ठीक है ना, राउंड राउंड सर्कल सर्कल मिल रहा है, मतलब कि जो आपकी बाइंडिंग थी वो ख़राब है। तो अब एडीएफ को सूचना मिली कि भाई साहब देखो जहाँ तक हमारा सही है ना, हमें केवल वही बचाना है और जितना ही ख़राब है इसको जो है ब्रेक डाउन कर दो, इसका जो है ब्रेक डाउन कर दो। अब ये इसका ब्रेक डाउन कर देता है। तो अगर ये वाला पार्ट हमारा सही हो गया, ब्रेक डाउन होने के बाद अगर हमारी बॉन्डिंग सही हो गई देन ओके, अगर बॉन्डिंग सही नहीं होती तो भाई साहब ये पहुंच जाएगा फिर लाइसोसोम्स के पास, ठीक है ना, जहाँ से इसका खात्मा होना वो संभव होता है, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। या फिर इसको जो है अगर प्रोट-, ये प्रोटीन का पार्ट है तो यूबीक्वाइटिनेशन भी हो सकता है इसका, ठीक है। तो आपको मैंने सब चीज़ पढ़ा रखा है बायोकेमिस्ट्री में कि किस प्रकार से आपके यूबीक्वाइटेशन होती है, यानी कि आपके चैपरोन सिस्टम वगैरह क्या होते हैं, वो सारी चीज़ मैंने आपको बता रखी है, ठीक है ना। इतनी बात समझ में आ गई, बहुत ही अच्छी बात है। अब चलते हैं आगे, Actine filament higher order assembly, यानी जो आपके एक्टिन प्रोटीन होते हैं वे अब दो प्रकार से आपकी सेल के अंदर प्रेजेंट हो सकते हैं। एक तो होते हैं कि वे बंडल की शेप में हो, या फिर दूसरा हो सकते हैं कि वे नेटवर्क की शेप में हो, ठीक है ना। जो आपके बंडल की शेप में होते हैं उनका जो स्ट्रक्चर होती है वो कुछ इस प्रकार से होती है, ठीक है ना। इस प्रकार से आपका जो है ये बंडल टाइप का बना लेते हैं, ठीक है ना। यानी कि ये देखो, ये अब यहाँ पर क्या होने वाला है, कि आपका एक एक्टिन फिलामेंट, मैं यहाँ पर इसको रफ करने की कोशिश करता हूँ, एक एक्टिन फिलामेंट ये है, अरे भाई आजा, एक एक्टिन फिलामेंट ये है, दूसरा एक्टिन फिलामेंट ये है, तीसरा ये है, चौथा ये है, और ये जुड़े हुए होते हैं कैल्शियम से। कैल्शियम होता है और इसके साथ साथ एक प्रोटीन और होती है जो इनको स्टेबलाइज करके रखती है, ठीक है ना, जो इनको स्टेबलाइज करके रखती है। तो देखो एक्टिन बंडल में cross link into closely packed parallel array, यानी कि यहाँ पर आपको पैरेलल एरे मिल रहा है। यहाँ पर आपको जो ज्वाइंटिंग है वो कैसी मिल रही है, पैरेलल मिल रही है, यानी कि एक के बाद एक के बाद इस प्रकार से लगे हुए हैं और ये जुड़े हुए हैं आपके पैरेलल अरेंजमेंट में। बट नेटवर्क में आपको क्या मिल रहा है, जो आपको मैश लाइक नेटवर्क मिल रहा है, ठीक है ना, मैश लाइक नेटवर्क मिल रहा है। यानी कि यहाँ पर देखो आपका जो ऐसे जिस प्रकार से जाल होता है, जाल जो रहता है उसी प्रकार से सेम ये मिलने वाले हैं, ठीक है ना। और क्रॉस लिंकिंग, जो आपकी एक क्रॉस लिंकिंग है, ये जो नेट है, नेट को आपके जो है कौन संभाल रहा है, तो ये जो संभाल रहा है वो क्रॉस लिंकिंग के थ्रू संभाल रहा है, ठीक है ना। इतनी बात समझ में आ गई। अब बढ़ते हैं आगे। अब देखो, देखो एक्टिन बंडल को डिटेल में, ठीक है ना, एक्टिन बंडल को डिटेल में देखो तो सबसे पहली बात तो ये पैरेलल असेंबल होते हैं। नंबर वन बात, ये कैसे होते हैं, पैरेलल असेंबल होते हैं। दूसरी बात, जो ये जुड़े हुए होते हैं, याद रख लेना एवीडी, एवीडी के दो डोमेन होते हैं, याद रख लेना एवीडी के दो डोमेन होते हैं, एक्टिन बाइंडिंग डोमेन, इनकी full form actin binding domain, जो कि जिनकी संख्या दो होते हैं। और याद रख लेना यहाँ पर ये कैल्शियम के थ्रू जुड़े हुए होते हैं। किसके थ्रू जुड़े होते हैं, कैल्शियम के थ्रू जुड़े हुए होते हैं, ठीक है ना। तो आप इतनी बात याद रख लेना। इसके बाद parallel filaments cross linked by actin one actin bundling protein, यानी कि एक्टिन बंडलिंग प्रोटीन में आपके पैरेलल अरेंजमेंट होने वाला है। Have two domain to bind actin and align the filament, यानी कि इसके पास दो एक्टिन बाइंडिंग डोमेन होते हैं। अब इसके जो है टाइप में आ जाओ तो दो टाइप होते हैं, two types of actin bundle, यानी कि दो प्रकार के आपके एक्टिन बंडल पाए जाते हैं। पहला होता है नॉन कंट्रैक्टाइल, दूसरा होता है कंट्रैक्टाइल। तो आपको एग्जाम्पल याद होने चाहिए, चाहे आपका नॉन कंट्रैक्टाइल हो चाहे आपका कंट्रैक्टाइल हो, दोनों के एग्जाम्पल आपको याद होने चाहिए। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे नॉन कंट्राइल के बारे में, ठीक है ना, नॉन कंट्रैक्टाइल के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो याद रख लेना non contractile non contractile non contractile में आपका क्या होने वाला है कि जो आपके फिलामेंट्स हैं वे उनका जो उनका जो डायमीटर है वो 14 नैनोमीटर के आसपास का होने वाला है। Align in parallel and same polarity warp end and adjacent to the plasma membrane, यानी कि एक तरफ एक साइड में इनके वार्ब एंड होगा, दूसरी साइड में इनके क्या होने वाला है, पॉइंट एंड होने वाला है। और स्पेसिफिकली ये आपको प्लाज्मा मेम्ब्रेन के पास में मिलेंगे, ठीक है ना, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के पास में मिलने वाले हैं।
अब देखो यहाँ पर कुछ प्रोटीन आपकी होती है, जैसे कि मैंने बताई थी जो क्रॉस लिंक में आपके हेल्प करती है, जैसे कि नंबर वन फिम्ब्रिन, ठीक है ना, नंबर वन या फिर इसको हम ए लेकर के चलते हैं जो आपकी नॉन कॉन्ट्रैक्टाइल में आती है, जैसे कि फिम्ब्रिन। फिम्ब्रिन क्या है, 68 kilodalton protein cross link by its two actin binding domain, यानी कि यहाँ पर दो एक्टिन बाइंडिंग डोमेन से आपकी फिम्ब्रिन जो है जुड़ी हुई होती है। फिम्ब्रिन बताई थी आपके, इसके बाद मैंने विलीन बताए थे, ठीक है ना, तो आपको क्रॉस लिंकिंग जो प्रोटीन बताई थी उनका नाम भी पता होना चाहिए। तो देखो इस लेक्चर को हम यहीं पर समाप्त करते हैं, इससे आगे का आपको कल मिलेगा और कल हम इसको डिटेल में पढ़ने की कोशिश करेंगे और भी ज़्यादा, ठीक है ना। अभी आपका केवल Actine filament ही चल रहा है तो आपका जो है काफ़ी लंबा ये जाने वाला है, क्योंकि मैं काफ़ी डिटेल में आपको पढ़ा रहा हूँ, बट कोई बात नहीं, देखेंगे, ठीक है ना। तो चलो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।